नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बिहार में आरजेडी सांसद मनोज झा की ठाकुर वाली कविता पर राजनीतिक घमासान मचा हुआ है। इस पूरे मामले को लेकर अब आरजेडी के नेता आमने सामने आ गए हैं। दरअसल Lalu Prasad Yadav जो कि आरजेडी के प्रमुख हैं, उन्होंने मनोज झा की कविता पर उनका समर्थन किया है, तो वहीं आनंद मोहन अब और ज्यादा भड़के हुए हैं। आनंद मोहन जो कि आरजेडी के नेता हैं और साथ ही आपको ये बता दें कि उनके बेटे Chetan Anand जो कि आरजेडी के ही विधायक हैं, वो लगातार मनोज झा की इस कविता को लेकर उन पर हमलावर नजर आ रही हैं। उन पर क्षेत्रीय जो समाज है, जो जाति है, उसको बदनाम करने का, उसको अपमान करने का।
अरे जो हमको गाली देगा उसका हम विरोध कर रहे हैं। हम किसी पार्टी के विरोध में हैं कि हम किसी जाति के विरोध में नहीं। जो हमको गाली देगा, जो समाज को लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर में बैठ के गाली देगा, उसको बोलेंगे।
लगातार आनंद मोहन और उनके बेटे Chetan Anand जो है वो क्षेत्रीय समाज को बदनाम करने का आरोप लगा रही हैं। जिस तरीके से मनोज झा ने महिला आरक्षण के मुद्दे को लेकर जो कविता है वो राज्यसभा में पढ़ी और उसके बाद ही ये राजनीतिक घमासान की शुरुआत बिहार में हो चुकी है। आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है और इन सब के बीच अब आनंद मोहन ने एक और बड़ा और नया बयान इस पूरे मामले को लेकर दिया है। उन्होंने कहा कि हम किसी के साथ हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम भीख मंगे हैं। यानी उन्होंने सीधे तौर पर Lalu Prasad Yadav को चेतावनी देते हुए ये कहा है कि अगर हम आपके साथ हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम राजनीतिक तौर पर भीख मंगे हैं। साथ ही आनंद मोहन ने यह भी कहा कि अगर मैं संसद में उस वक्त बैठा होता जब मनोज झा ने ये बयान दिया, ये कविता पढ़ी, तो पैंट गीली हो जाती। इस तरीके की बातें भी आनंद मोहन की ओर से की जा रही है। इससे पहले वो मनोज झा की जीभ खींचकर फेंक देते, इस तरह की बातें भी कह चुके हैं। यानी कुल मिलाकर जो ठाकुरवाद और ब्राह्मण की लड़ाई है बिहार में, वो काफी ज्यादा अब बिहार की सियासत में गूंजती दिखाई दे रही है, क्योंकि ये हर कोई जानता है कि बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पर जो जाति का मुद्दा है वो काफी ज्यादा जोरों शोरों से चुनावों के वक्त उछाला जाता है। वहां पर जाति काफी ज्यादा एक अहम जो है रोल प्ले करती है वहां की राजनीति में और समझा जा रहा है कि यही वजह है कि इस तरीके की ये पूरी सियासत बिहार में चल रही है। लेकिन आपको ये बता दें कि जो मनोज झा ने ठाकुर का कुआं ये कविता राज्यसभा में जो सुनाई महिला आरक्षण के मुद्दे पर एससी, एसटी और ओबीसी कैटेगरी को अपने पाले में करने के लिए, उस पर अब सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ आरजेडी को, Lalu Prasad Yadav को जेडीयू और BJP के नेताओं की नाराजगी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन अब तो Lalu Prasad Yadav के अपने घर में ही जो फूट है, वो जो दरार है, वो कहीं ना कहीं पड़नी शुरू हो गई है, क्योंकि अभी एक के बाद एक आनंद मोहन के बयान सामने आ रहे हैं। उनके बेटे Chetan Anand ने बाकायदा 10 मिनट की एक वीडियो जारी करते हुए आरजेडी पर समाजवाद के नाम पर झूठ फैलाने तक का आरोप मढ़ दिया। ये सब कुछ हो रहा है मनोज झा को लेकर, मनोज झा की उस कविता को लेकर जिसमें ठाकुर का जिक्र बार बार किया गया है। और यही वजह है कि एक बार फिर से पूर्व सांसद और बिहार के आरजेडी के बाहुबली नेता माने जाते हैं आनंद मोहन, जिन्होंने मनोज झा पर फिर हमला बोला। और चूंकि आरजेडी के सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav ने मनोज झा को अपना समर्थन दिया है, तो ऐसे में उन्होंने Lalu Prasad Yadav को चेतावनी देते हुए ये कहा कि अगर वो किसी के साथ हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम राजनीतिक तौर पर भिखमंगे हैं। अगर आप हमें एक या दो विधानसभा सीट पर समर्थन करेंगे तो हम आपको 243 विधानसभा सीट पर समर्थन करेंगे। अगर आप एक लोकसभा सीट पर हमें समर्थन करेंगे तो हम आपको 40 लोकसभा सीट पर समर्थन करेंगे। ये भी आनंद मोहन की ओर से कहा गया है। हम अन्याय के खिलाफ लड़ने वालों में से हैं और मरते दम तक कमजोर और अन्याय के खिलाफ लड़ते रहेंगे, इसलिए हम इसकी परवाह नहीं करते कि कोई कौन सी पार्टी किसके साथ खड़ी है। तो ये तमाम बड़ी बातें आनंद मोहन की ओर से कही गई हैं। हालांकि आनंद मोहन और Lalu Prasad Yadav कितने करीबी नेता हैं, ये बीते उनकी तस्वीरें और जिस तरीके से लगातार वो एक साथ राजनीतिक कदम बढ़ाते नजर आए हैं, उससे साफ तौर पर जग जाहिर हो जाती है। हालांकि आ, कई मौके ऐसे भी आए हैं जब आनंद मोहन ने एक अलग आ, कहीं ना कहीं राय रखी, एक अलग पार्टी भी एक बार उन्होंने गठन की, लेकिन उसके बाद से कहीं ना कहीं आरजेडी के साथ ही वो रहे हैं। लेकिन किस तरीके से अब आनंद मोहन जो हैं वो कहीं ना कहीं अपने सुर बदल रहे हैं, इसका खामियाजा क्या आरजेडी को भुगतना पड़ेगा, आनंद मोहन के मंसूबे क्या हैं, क्या वाकई ये ठाकुरवाद को लेकर लड़ाई है, क्या वाकई ये जो क्षेत्रीय जाति है उसके अपमान को लेकर नाराजगी है, या कोई फिर राजनीतिक जो रणनीति है वो इस तरीके से आरजेडी के भीतर तैयार की गई है, ये भी हालांकि सवाल उठ रहे हैं। लेकिन जिस तरीके से मनोज झा पर हमले बोले जा रहे हैं कि पैंट गीली कर देते, जीभ निकाल कर फेंक देते आसन की ओर, इस तरीके की बातें जब आनंद मोहन कर रहे हैं तो जाहिर तौर पर मनोज झा को लेकर उनकी नाराजगी का अंदाजा इन बयानों से लगाया जा सकता है। आनंद मोहन ने यह भी कहा कि मनोज झा ने संसद में यह कहा कि न्यायपालिका में ठाकुर बैठा है, संसद में ठाकुर बैठा है, अपने अंदर के ठाकुर को मारो। मैं पूछता हूं कि संसद में कौन बैठा है, न्यायपालिका में कौन बैठा है। वहीं मनोज झा की माफी मांगने के सवाल पर भी आनंद मोहन ने कहा कि माफी जो है वो बड़े लोग मांगते हैं, गांधी जी बार-बार माफी मांगी। आनंद मोहन ने कहा कि जयप्रकाश जी ने भी बार-बार माफी मांगी, महात्मा बुद्ध ने माफी मांगी, गलतियां सुधार कर लोग बड़े बनते हैं, लेकिन मनोज झा ये अपनी गलती के लिए माफी भी नहीं मांग रहे हैं। इतना ही नहीं, मनोज झा BJP के एजेंट हैं, इस तरीके के आरोप भी उन पर मढ़ दिए गए और उन्होंने कहा कि हम इसके बड़े पिताजी को भी जानते हैं, खुद को बहुत बड़ा समाजवादी कहते थे, लेकिन जब Congress की सरकार बनी समाजवादी का चोला उतारकर Congress में शामिल हो गए और मंत्री बन गए। तो किस तरीके से उन्होंने चारों तरफ से मनोज झा को आड़े हाथों लिया है और ये तमाम बयान दिए हैं। लेकिन बिहार में मनोज झा की ठाकुर का कुआं वाली जो कविता है उस पर जो राजनीतिक बवाल शुरू हो गया है, जो कहीं ना कहीं जिस तरीके से जाति को लेकर ये पूरा बवाल छिड़ा हुआ है, अब ये बवाल कहां जाकर थमेगा। हालांकि सवाल अभी भी यही है कि क्या ये सिर्फ एक रणनीति है आरजेडी की या फिर वाकई आनंद मोहन और उनके बेटे Chetan Anand की मनोज झा को लेकर ये नाराजगी है, मनोज झा को वो BJP का एजेंट बता रहे हैं या फिर Lalu Prasad Yadav से नाराजगी है। ये तमाम सवाल कहीं ना कहीं बने हुए हैं, क्योंकि आनंद मोहन अब अपने बयानों के साथ आगे क्या बड़ा राजनीतिक भूचाल बिहार की सियासत में लाने वाले हैं, वो आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, मैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।